अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि ताला व बरकातुहू। आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आपका कपड़ा नापाक हो जाता है तो आप उस कपड़े को पाक कैसे करेंगे। जी हाँ मेरे भाई मेरे बहन, ये सवाल 2-4 दिन पहले ही आया हुआ था, लेकिन क्या है कि किसी वजह से मैं video नहीं बना पा रहा था। लेकिन बहरहाल अगर आपका कपड़ा नापाक हो जाता है तो आप उसको पाक कैसे करेंगे। तो मेरे भाई मेरे बहन, सबसे पहले मैं आप लोगों को ये बताना चाहूँगा कि अगर आपके कपड़े में कोई मोटी चीज़ लग जाती है, यानी गाढ़ी चीज़ लगती है, उसकी वजह से आपका कपड़ा नापाक होता है, तो आप उसको इतने अच्छे तरीके से धोएं और उन चीज़ जो चीज़ें लगी है आपके कपड़े में वो चीज़ को ख़त्म कर दें। वो चीज़ अगर आपके कपड़े से ख़त्म हो जाती है तो आपका कपड़ा पाक हो जाता है। अगर एक मर्तबे में वो चीज़ें ख़त्म होती है तो एक ही मर्तबा में वो आपका कपड़ा पाक हो जाता है, लेकिन 3 मर्तबा अच्छे तरीके से धोना मुस्तहब है। एक बात हो गई। दूसरी बात ये, अगर आपके कपड़े में कोई पतली चीज़ लगती है तो उस कपड़े को 3 मर्तबा आप धोएंगे अच्छे से और 3 मर्तबा निचोड़ेंगे अपनी पूरी ताकत से, यानी इतनी ताकत से आप 3 मर्तबा उस कपड़े को निचोड़ेंगे कि चौथी मर्तबा आप जब उस कपड़े को निचोड़े तो पानी का एक भी कतरा ना गिरे, आपका कपड़ा पाक हो गया। 3 मर्तबा यानी उसको अच्छे तरीके से धोएंगे, 3 मर्तबा अच्छे तरीके से पूरी ताकत से निचोड़ेंगे, आपका कपड़ा पाक हो जाता है। और अगर कोई मोटी चीज़ लगती है एक बार में ख़त्म हो जाती तब भी उसको आप 3 मर्तबा अच्छे तरीके से धोएंगे और अच्छे तरीके से निचोड़ेंगे, ये मुस्तहब है। लेकिन अगर कोई पतली चीज़ लगती है तो इसको पाक करने का यही तरीका कि तीनों मर्तबा आपको अच्छे से धोना है और अच्छे तरीके से निचोड़ना है, तीनों मर्तबा। अगर एक दो मर्तबा किए, एक मर्तबा छोड़ दिए तो फिर आपका कपड़ा पाक नहीं होता है, नापाक ही रह जाता है। इन बातों को अच्छे तरीके से समझ मेरे भाई मेरे बहन, ये थी आज की बातें। मैं उम्मीद करता हूँ कि video आपको अच्छा लगा हो। अगर अच्छा लगा हो तो मेरे video को लाइक कर दें। आपके मन में अगर किसी किस्म का सवाल हो तो आप comment पर ज़रूर बताएं। अपने दोस्त अहबाब तक इस video को शेयर ज़रूर करें और अगर आप नए हैं मेरे चैनल में तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें।